Diffused Reflections जितना भी संभव हो आइने को साफ कर लें आइने पर लेजर बीम डालिए इस कोंड से आइने के प्रकाशित हिस्से को देखिए काफी दुन्दला है अब इस कोंड से देखिए वही बिंदु काफी चमकदार है एक बार फिर टॉर्च की दिश्रा से देखते रहिए और कुछ पाउडर छिड़किए बिंदु चमक उठता है आइने की चिकनी सदल से अधिकांश प्रकाश लेजर टॉर्च की विप्री दिश्रा में परावर्तित हो जाता है इसलिए टॉर्च की दिश्रा से बिंदु बहुत जुंदला दिखता है और वही बिंदु परावर्तन की दिश्रा से बहुत चमकदार दिखता है पाउडर डालने पर सत्रह खुर्दूरी बन जाती है और प्रकाश को हर दिशा में फेला देती है अब टोच की दिशा में सत्रह से परवर्तित होकर ज्यादा प्रकाश आने रगता है इसलिए बिंदू ज्यादा चमकदार दिखता है झालने जाती है झाल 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 झाल